जिन्होंने भारतीय संस्कृति से जुड़ी बेहद महत्वपूर्ण प्राचीन सोच की वैज्ञानिक तथ्यों को पाठकों तक पहुंचाने का प्रयास किया, वो Sonal Jain Jayaswal की जितनी मैं प्रशंसा करूं उतनी कम है। ये उनकी ताज़ा कृति मैनिफेस्टेशन थ्रू गर्भ, मैनिफेस्टेशन ऑफ गर्भ संस्कार भावी पीढ़ी के लिए अत्यंत बुद्धिशाली, प्रतिभाशाली और संस्कार बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे, ऐसा मुझे विश्वास है। सोनल ये एक ऐसी शख्सियत है कि जिसके बारे में वो प्रतिभा की धनी है, संस्कारों की धनी है और आगे का देखने का उनके अंदर एक सूक्ष्म ऐसा यंत्र है। यहाँ पर उपस्थित सभी मान्यवर, जैन परिवार से, जायसवाल परिवार से, और जबकि ये जो नित्यानंद जी साहब, ये सब्जेक्ट बहुत अलग है और इस सब्जेक्ट में हम लोग यहाँ पर आए हैं, मगर उसको बैलेंस बनाने के लिए सोनल ने अनुराधा जी को, अदिति जी को वह स्वयं यहाँ पर रखा हुआ है। यह सिंबॉलिक है कि जिसके माध्यम से वो ये बताना चाहती हैं कि हमारी जो बात है वो लोगों तक जाए। सोनल, तुमने मेरी पत्नी ज्योत्सना का उल्लेख किया, ये बात सही है कि उनसे तुम बहुत करीब थी और ये भी सच है कि मेरा भी उसमें बहुत बड़ा रोल है तुमको सिलेक्ट करने में, मगर ये भी उतना ही सत्य है कि तुम सत्य हो।
और ये भी सच है कि तुम एक अच्छी माँ हो। तो ये जो अच्छी माँ होना और माँ होना में बहुत फ़र्क है। आप हमारे छत्रपति शिवाजी महाराज की माँ को देखिए, आप त्रिशला माता जी को देखिए, तो ये जो माताएं थी, इन माताओं ने उन्हें संस्कार दिया, गर्भ संस्कार दिया है। और ये जो गर्भ संस्कार है ये कोई आज का नहीं है, ये हज़ारों हज़ारों साल पहले हम लोगों ने हमारे यहाँ पर विकसित था। मगर उस समय में हम पश्चिम के जो देश थे वो मानने के लिए तैयार नहीं थे। मगर पश्चिमी रिसर्च के बाद में आज वे ये मानते हैं कि गर्भ के अंदर जो संस्कार है, अगर कंसीव जब होती है वो महिला, तब से देना अगर शुरू करे, नौ महीने आठ महीने, ये जो मान्यता ये गलत है, तब से अगर वो शुरू करे तो निश्चित रूप से आप जिस प्रकार से चाहते हैं, मैंने तो यहाँ तक सुना कि अगर आप चाहते हो और आप में उतनी पावर है तो जो लड़का है तो लड़की भी बन सकती है, और अगर वो लड़की है तो लड़का भी बन सकता है। मैंने ये भी सुना है कि संगीत के माध्यम से, मैंने देखा नहीं क्योंकि मैं डॉक्टर नहीं हूँ, यहाँ डॉक्टर जो बता सकते हैं, पर संगीत के माध्यम से बिना ऑपरेशन किए भी बच्चे पैदा हो सकते हैं। मुझे सबसे अच्छी बात ये लगी इस किताब की कि ऐसी किताबें बहुत कम हैं। इस भीड़ में अगर आप देखने जाएंगे तो आपको इस प्रकार की किताबें बहुत दुर्लभ है। और ये जो किताब है, मैंने खुद ने इस किताब के बारे में जानने का प्रयास किया, उसको सोचा, उसके बाद समझने का प्रयास किया कि ये बच्चा क्या है। किसी भी देश के अंदर कि मैं व्यक्तिगत बात भी नहीं करना चाहूँगा यहाँ पर, काश गवर्नर साहब यहाँ आ पाते तो वो और चार अच्छी बातें हमको बताते, मगर उनकी अचानक स्वास्थ्य के अंदर गड़बड़ी होने के कारण से वे नहीं आ पाए, वे आशीर्वाद दे नहीं पाए। मगर मुझे एक व्यक्ति के ऊपर इतना विश्वास था कि जो चाहे कुछ भी हो जाए वो पहुंच जाते हैं, चाहे आप उनको मुंबई में बुलाइए, सिंगापुर में बुलाइए, अमेरिका में बुलाइए, समय पहुंच जाते। वे हमारे आचार्य लोकेश मुनि जी। जैनिज्म का सच्चा प्रतीक है ये। अगर किसी को जैन को समझना है, रिचुअल से थोड़े रिचुअल पालते हैं पूरे वो, आपने देखा होगा कि फूलों को हाथ नहीं लगा रहे थे वो, मेमेंटोज ले नहीं रहे थे वो, मगर उन्होंने ना वो महिलाओं के हाथ से ले रहे थे, और साथ ही साथ में वो अपने ढंग से उसको आगे बढ़ा रहे थे। तो हमें, हमारे आज के सोसाइटी को इसी प्रकार के संतों की आवश्यकता है। और मुझे विश्वास है कि इस माध्यम से एक अच्छी फिज़ा बनेगी। हर व्यक्ति चाहता है कि मेरे घर में आने वाला जो नया मेहमान है वो बुद्धिशाली हो, प्रतिभाशाली हो, संस्कारी हो। हर, हर व्यक्ति उस प्रकार का उसको संस्कार देने का प्रयास भी करता है, पर कैसा पॉसिबल है ये, वो किस प्रकार से संभव है? तो ये संभवता के ही लक्षण आपको इस किताब के माध्यम से देखने मिलेंगे। मैं बहुत ज़्यादा समय नहीं लेता क्योंकि अदिति जी को बहुत दूर जाना है, अलग कॉन्स्टिट्यूंसी में जाना है। अब तो आप सब लोग जानते हैं कि चुनाव का माहौल आ रहा है अभी, और वो बहुत ही अभी उनके पिताजी चुन के आए, उनके पत, उनके पिताजी भी यहाँ के मंत्री रहे, अब एक पार्टी के अध्यक्ष है वो। मगर ये बहुत संस्कारित परिवार है, बहुत संस्कारी परिवार है। और यहाँ पर उन्हीं लोगों को बुलाया गया है जो सब यहाँ भी जितने नज़र आ रहे हैं आपको, ये सब संस्कारी लोग हैं जो संस्कार में विश्वास करते वो आए, और जिनका संस्कार के अंदर कुछ विश्वास था वो भी थे, और जिनका जब विश्वास उठ गया तो वो चले भी गए, वो भी। तो संस्कार का जो है, तो ये हमें पूर्ण संस्कार चाहिए, अधूरा संस्कार नहीं चाहिए। तो पूर्ण संस्कार इस किताब के माध्यम से मिलेगा, ऐसा मुझे पूरा विश्वास है। अंत में है, सोनल, तुम बहुत अच्छा बोलती हो, तुम्हारे लिए एक घंटा चाहिए, और इस कार्यक्रम को एक घंटे में ख़त्म करने का है। तो इसलिए एक तुम्हारा अलग से ये, ये होना चाहिए प्रयोजन, जिसके अंदर अलग-अलग गांव में जाके कॉलेज, मैं तो कहूँगा कि स्कूल और कॉलेज में जाना चाहिए आपको। और आप जहाँ जहाँ जाइए लोकमत वहाँ वहाँ आपकी बात को लेके उठाएगा, क्योंकि लोगों तक विचार जाना बहुत आवश्यक है। अब देखिए कितने संस्कारी लोग हैं जो Nagpur से भी आए तुम्हारी बात सुनने के लिए, हाँ, विशाखापट्टनम से भी लोग आए आपकी बात सुनने के लिए। तो इसलिए हाँ, पूना से भी आए, हाथ दिखा रहे पूना वाले भी कि मैं भी आया हूँ करके। तो नहीं नहीं, मैं बेंगलोर से आया, सब जगह पूरे देश, यहाँ देश नज़र आ रहा है मुझे। तो देशवासियों, आपसे यही उम्मीद है हमारी कि इस पुस्तक को, इस किताब को, इस प्रतिभा को आप लेकर आगे बढ़ाएं। इन्होंने एक बहुत महत्वपूर्ण आचार्य श्री जी बात बोली है, वो हमारी जनरेशन की। अगर हमारा आज हम लोग क्या कहते हैं कि this is young India, बाकी सारे क्या कहते हैं कि भाई ये, ये देश बूढ़ा हो गया, वो देश बूढ़ा हो गया, वो वहाँ पर ये नहीं है। मगर जो सोनल ने बात जो बताई ये बहुत गंभीरता से लेने की बात है। और इसलिए मैं इस मंच से भारत सरकार को आह्वान करता हूं मैं कि ये जो सोनल ने कही बात उसको सीरियसली वो ले और उसको आगे बढ़ाने का उस कार्यक्रम करे, तब ये हिंदुस्तान की मजबूती जो है अधिक मजबूत होगी। इसी के साथ में सोनल, तुमने बहुत अच्छे ढंग से ये किया, हमको बुलाया सबको, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।
जय हिंद। Thank you so much, thank you so much Vijay ji, इन शब्दों के लिए, इन मोतियों के लिए। It really means a lot to us. Ladies and gentlemen, एक बार जोरदार से जोरदार तालियां हो जाए विजय जी के इन शब्दों के।